आप सब का स्वागत है और जो साथी सब ओनलाइन जुड़े हैं उनका भी स्वागत है साथी हो मैं आज तो ज्यादा समय नहीं लेता हूँ आपका क्योंकि आप जाने के मूर में होंगे और जीतने के मूड में होंगे और मैं आपका जीत करके वापस हाल करोगे तब स्वागत करने के मूड में हूँ और इसलिए वैसे मेरी कोशिश रहती है कि खेल जगत से जुड़े हैं हमारे देश के जो सितारे हैं कि उनसे मिलता रहूं नई चीज़े जानता रहूं उनके प्रयासों को समझता रहूं और सरकार के नाते अगर व्यवस्ता में कुछ बढ़ लाना है कुछ प्रयास बढ़ाने हैं तो इस दिशा में कुछ काम करता रहूं और मेरी कोर्शिज ये रहती हैं कि सबसे डारेक्ट इंट्रेक्शन करूँ तकि फर्स्ट राइन इंफर्मिशन मिलती है खेल का एक स्वभाव होता है हर विद्यार्थी का जैसे रहता है जब वो पेपर देने जाता है एक्जाम के लिए तो पूरे घर को यहसा विश्वास देता है कि पर आप चिंता मत कीए मैं रेंग लेकर आने वादा हूँ और जब उसको तो पता चल जाता है एक्जामनेशन में क्या हो रहा है क्या कर पाएगा ठीक गया नहीं गया तो निकलते ही शुरू कर देता है पंख्य की आवाज बहुत आ रही थी खिरकी खुली थी तो मजा नहीं आ रहा था टीचर बाहर बाहर मेरी तरफ देखते थे तो आपने देखें होंगे ऐसे स्टुडेंट्स उनके पास पहुत सारे बहाने होते हैं मेरी आऊ और हमेशा वह परिस्तितियों को दोस्त देते हैं और ऐसे लोगों की कभी जीवन में प्रगति नहीं होती है वो बहाने बजाने में मास्टर हो जाते हैं लेकिन प्रगति नहीं कर पाते हैं लेकिन मैंने देखा है कि मैं कई खिलाडियों को जानता हूं वे कभी भी परिस्तितियों को दोस्त नहीं देते हैं कि हमेशा कहते हैं कि मुझे वो टेक्निक मेरे लिए नई थी वो जो करता था मैंने अंदार नहीं लगा है कि वो भी एक तरीका हो सकता है कि कहने का ताप्पर हैं कि दोस्तों हम खेलने के लिए जा रहे हैं हम अपना बेस्ट परफॉर्मस के लिए जा रहे हैं कि लेकिन ओलिम्पिक कि सीखने का भी बहुत बड़ा मैदान होता है कि अब तो एक तो मैं अपना खेल खेलू और टेलीफॉन करके सब को बताता रहा हूं देख्या जैसा रहा है जैसा रहा है दूसरे होते हैं बागी हर खेल देखने जाते हैं जैसा ऊपना देश कैसे खेल रहा है तिकना देश कैसे खेल रहा है और वो चीजों को फूरी तर अफसक्वर करता है को कोशिश करता है एप्षाप करें कि और और कर कर के अपने बटार कर调ए यहां बै ich लैसा कंवाल कर दिया था लास्ट मुमेंट मुझे भी बताईए वो क्या टेक्निक थी कभी उस वीडियो को लेकर के दस भार देखता है तो उसने कैसे उसको पलटाता तो इने जो सीखने की वृत्ति से काम करता है उसके लिए सीखने के बहुत अवसर होते हैं जो शिकायत में जीना चाहता है उसके लिए भी अवसरों की कमी नहीं होती है दुनिया के सम्रुद्ध सम्रुद्ध देश भी उत्तम से उत्तम सुविधाओं के साथ आए हुए लोग भी शायद शिकायत करते हुए नजर आएंगे और हमारे जैसे देश के लोग जाते हैं कई कठेनाईया होती है बहुत सी असुविधाइव होती है लेकिन दिल में उसके मन में रहता है मेरा देश, मेरा तिरगा जंडा और इसलिए वो कठेनाईयों को असुविधाओं को बिलकुल साइड बरता है वो अपने मिशन के जाता है और इसलिए साथियों मुझे पक्का विश्वास है कि इस बार भी खेल की मैदान में आप भारत का नाम रोशन करके आएंगे जो पहली बार जा रहे हैं जिनको ओलिम्पिक में जाने का पहला मौका मिल रहा है ऐसे कौन को रहे अब बेटियों के संखें जाता है पहलवानों के संखें जाता है अच्छा जो पहली बार जा रहे हैं उनके मन में क्या चल रहा है मैं जारा सुनना चाहूंगा आप क्या सोच रहे हैं आप इससे कोई भी बताए है हां बताई है आप कुछ कहना चाहती हो न पीछे हां बताई है अपना परीचे बता दीजिए और मैं रमिता जिंदल हूं एर राइफल शूटिंग में मैं पहली बार ऑलम्पिक्स में जा रहे हूं तो एम वेरी एक्साइटेड टो गोवाज अलम्पिक्स में जाने का सपना तो स्टार्टिंग से इता मेरा जब से स्पोर्ट स्टार्ट किया है मैंने तो मुझे काफी एक्साइटमेंट भी है और साथ में मोटिवेशन भी है काफी की देश के लिए मैं कुछ अच्छा करके आऊ हूं आप ट्रेनिंग कहां कहां हुई है मैं हर्याना से हूं बट मैं नहीं चिन नहीं मैं करती हूं परिवार में भी और कोई खेल जगत से जुड़े हुए थे कि आप में शुरुवात कि नहीं में शुरुवात कि अच्छा पर नहीं हरियाना में तो हर घर में खेलाड़ी मिलेगा और कॉन कुछ बताएंगे अपना जो पहली बार जा रहे हैं बेटिया तो बहुत बता सकती है दीजे दीजे वो बोलेगी कुछ हाँ मेरा नाम रिटिकाय और मैं हरियाना रो तक से हूं और मैं बोत खुश हूं मैं पेले बार जा रहे हूं एक्साइटमेंट पी बहुत है कि मैं अपना मैट परदशन दिखाऊंगी पूरी देश की हाँ दीजी आप संकोच कर रही है बोलना है आपको बाड़ी में एंगविज कह रही है मेरा नाम अन्तीम पंगाड है और मैं फिप्टी थी के जी में रैसलिंग करती हूं मैं अभी उन्नीस साल की हूं और मैं ओलम्पिक हैलने जाओंगी बहुत खुशी है मुझे कि अभी अभी ब्रोंज आया तो मैं चाती हूं मैं इसे पेच्छे मैडल लेकिया जाबश आप मैं आठारा से भी कम उमर के कौन कोन है जिनकी एग 18 से कम है एक हां बताईए बताँ हां हाँ आम दीदी देसिंगू I'm 14 years old I'm from Kerala but I represent Karnataka generally I am really excited to go to the Olympics this year as being a part of team India it's a great honor and a great privilege that I got to be a part with such an amazing team this year I know that it's just the start of my journey and I know that there's a long long way to go for me and for all of us over here I hope that we all make our country proud and I hope that we come back with great achievements and lifetime goals wish all the best अच्छा जो लोक तीन बार से ज्यादा बार ऑलिम्पिक में गए हैसे कौन को है बहुर देन थ्री टाइम्स हाँ जरा उन से सुनेंगे बहुर देन थ्री टाइम्स हाँ पताईए जर्गन वालों को तो छूट है कुछ भी बोलने की नवस्ते सर्व मेरा नाम दुपिका कुमारी है मैं आच्छी को रपेजन करते हूँ सर्व बहुत खुशी है और कि यह चौथा ओलम्पिक है मेरा और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ और यह काफी एक्सपीरेंस है तो मैं उस एक्सपीरेंस को चाहूँगी कि उस एक्सपीरेंस को यूज करूँ और उसी जोश और उसी कॉन्फिडेंट के साथ रपेजन करूँ और अपना 200% दो अच्छा आप जो यहां नए खिलाडी पहली बार जा रहे हैं उनके लिए क्या संदेज देगी जो पहली बार जा रहे हैं इस टिम में सर में बोलूँगी कि डेफिनिटली कि एक्साइटमेंट बहुत जादा होता है बत मैं उनको बोलूँगी कि उस चका चौन में वो ना घूसे जितना हो सके वो खुड पे फोकस करें और एंजोई करें पर पुरे फोकस के साथ पुरे सेल्फ कान्फिदेंश के साथ और मैं ये बोलूँगी कि मैडल के मैडल चीतना है उसके पीठे ना भागे वो परफॉर्म करे अच्छा परफॉर्म करे ताकि मेडल उनके पास आए अब तीन बारा हुआई पहली बार गई उसमें कुछ सीखा होगा कुछ आपने आकर के उसको प्रेक्टिस किया होगा दूसरी बार गई कुछ और चिखा होगा कि मैं जान सकता हूं कि आपने ऐसा कौन सी चीजे नहीं एड़ॉप की जिसके करण आपका कॉन्फरेंस भी बढ़ा है और आपको लगता है कि आप देश को कुछ दे पाओगी या ऐसा तो नहीं कि रूटिन जो प्रेक्टिस करती दी वहीं करता क्योंकि जादा तर मैंने करता हूं वहीं से इद्व से शुरू हो जाता है फिर मैं थोड़ा कॉंसेश होगे कि मुझे आज ये दो छोड़ो दो जाए चीजे करो तो थोड़ा मुझे वैसा हरे का आदफ हो जाती है को अपनी जो पुरानी है वीट है उसी प्रकार से एक करता रहता है और उसको लगत है और प्राक्टिस में आके वह गलती ना करें उसको हम हर दिन रिपीट करते हैं ताकि वह हमारे आदत में उतर आए जो अच्छी आदत है वह उतर आए और वही चीज हम कांटिन्यू करने के कोशिश कर अभी बुरी आदत भी तो आदत भन जाती है तरी का इससा बन जाती ह जाती है बट हम खुद को बात करते हैं खुद से और रिमाइंड कर आते हैं कि यह चीजे हम को कैसे कंवर्ट करनी है अच्छी चीजों में और कौन है जो तीन बार जाकर के आए हैं नमस्ते सर्व में पुवम मैमार अथलेटिक से हूँ टूजन एट में जब में ओलम्पिक तो में 18 एस थी तो में रिजव में तीसर देन 2016 में हम लोग टीम में बागेते तो 2002 के बाद हम लोग फाइनल में नहीं आया तो इस ताइम यह तो इस ताइम यह तो क्रेट आपना अनुभव सेयर करना चाहते हैं तो अच्छा लगेगा सब खिलाडियों को कौन बताना चाहता है हाथ उपर करके शुरू कर दीजिए नमस्कार सर नमस्ते में पीवी सिंभू सर मेरा अभी तर्ड ओलम्पिक्स में जा रही हूं सर तो फर्स्ट ओलम्पिक्स में 2016 में सिल्वर लेकर आय थी और 2020 टोक्यो में ब्रॉंज लेकर आय थी तो इस बार आई ह लोग यह विद और आय रही है जरी खाल गई पता है यहादर आपा में रही है जा कर अपाई पाई तर्ड आय प्रॉंज दर्ड़ कर देंगपी पाई में पानगों फ्यों तो खिल अब कर दो कि अम जा रहा है उन्के लिये क्या देल मैं पास फ्रस्ली आपा कर आसका सबोह बहुत लोग ये सोचते की ओलम्पिक्स है, कैसा केलना, और प्रशर मी बहुत रहते है, और कुछ कुछ लोगों को ये रहते है की वो एक्साइटमें रहते है की, you know, it's our first Olympics and we want to go to the Olympics, but I just want to say that, you know, it is like any other tournament, it's just that हम फोकुस करना है और we have to have that belief in ourselves that we can do it, and definitely sublog hard work कर रहे है, तो I wish them that they give their hundred percent, not think that it is some different tournament and it is going to be hard, but I just want to tell them that it is like any other tournament and I want them to give their hundred percent. Thank you sir, thank you, thank you. और कौन कोई है जो बाहर से बात करना चाहेंगे नमस्ते सर्, मैं प्रियंका गोस्वामी, नमस्ते जी तुम्हारे बाल कृष्ण कहां है? सर मेरे पास ही है यहीं पे स्यूजर लेंड में, तो इस बार में बाल कृष्ण को लेके जा रही हो ना? हाँजी सर ओलम्पिक्स उनका भी दूसरा ओलम्पिक्स है तब से पहले तब तसर आपको पधाई हो कि आप पीसरी वार परधारपंद्जी बने आए है और हम आई सभी किलाडियों को आप से दुवारा से बात करने का और प्ले अर्टम्पिक्स है और सर जैसा कि दूसरा ओ कर यूटोब्स की तरफ से तो काफी सपोर्ट मिल रहा हमें गोवर्मेंट की तरफ से कि हम दूसरे देश में जाके अपनी प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आई होप कि सभी प्लेयर्स ओलम्टिक्स में अपना बैस्ट देंगे और अच्छा रिजर्ट देंगे और ज्याद से प्रैमियत दी जाती है जितने की और खेलों में दी जाती है तो अपने देश में थोड़ा सा कम था लेकिन जबसे आप भी उसको इंक्रेज कर रहे हो कि सब देखो हर खिलाडी के लिए आप बोलते हैं तो हमारे देश में भी बहुत लोग अभी खेल को देख रहे हैं और का कुछ है वहां से कोई बात करना चाहेगा सब्सक्राइब निखत बोल रही हूं सर मैं बॉक्सिंग में फिफ्टी कैटेगरी में इंडिया को रिप्रेजेंट करने जा रही हो लंपिक्स में और यह मेरा पहला ओलम्पिक्स है और मैं बहुत एक्साइटेड हूँ अपने देश का नाम रोशन करके वापस लोटना चाहूं बहुत बहुत सुपकामना है निरत कुछ कह रहे थे अब नमस्ते सर नमस्ते विया कैसे हो सर मैं बैसा ही हूँ तेरा चुर्मा अभी तक आया नहीं पिछली बार दिल्ली में चिन्नी वाला चुर्मा था आपको हर्याना का देशी की और बढ़ा लाए तेरी बाग के हाथ का चुर्मा खाड़ा है पक्का सर बताईए बढ़ा है जर्मनी में और ट्रेनिंग बहुत अच्छी चल रही है इस बार मैं काफी कम कॉंपिटिशन खेल ला हूँ क्योंकि बीच बीच में मुझे एक इंजरी हो रही है पर अभी काफी बैटर है कुछ दिन पहले मैं फिल्लैंड में कॉंपिटिशन सब्सक्राइब के जाएं पैरीज में और हंडिड़ परसेंट अपनी कंट्री के लिए चार साल में आता है मैं सब भी एथलीट को भी बोलना चाहूंगा कि चार साल में मौका मिलता है और अपने अंदर घुशके उस चीज को निकाले कि क्या वो चीज है जिससे हम अपना ब सब्सक्राइब के खिला और बहुत ही बिलीव था खुद पर की ट्रेनिंग बहुत अच्छी होई है और मैं सब्सक्राइब कि वैसे खेले किसी से डरने की गबराने की जरूत नहीं क्योंकि वह इंसान है कहीं बार हमको लगता है कि साइद यूरोपेंस ज्यादा अगर हम खुद को पहचानले कि हां हम इतनी मैनत कर रहे हैं अपने घर बार को छोड़ के तिनी दूर है तो कुछ भी पोसीबल है जी यह बहुत बढ़िया टीप दिये सबको आपको धन्यवाद करता हूं और आपको सुब काम नाज देता हूं आपको स्वास अच्छा रही एक महने में को नई इंजरी ना हो वाई पिलकुल जर्वाई कोशिश कर रहे हैं तेके साथियों आपने देखा होगा कि दो-तीन बाते बहुत अच्छी निकली कि आप जो अनुभवी लोग हैं उनसे जो जानने को मिलता है उसकी एक एहमियत होती है जैसे आपको बताया गया वहां के ताम जाम में डूब बज जाना खो मज जाना यह बहुत सही है जी अधरवाई हमारे लिए वो उसी का प्रभाव इतना होता है कि हम शायद अपनी ची दिया है बाकी खिलाडी हमसे बड़े कद वाले होते हैं लेकिन हम पक्का मानके चले हां कद का खेल नहीं है जी कि यहां को शल्य का खेल आपकी टालेंट का खेल है सामने वाले का शरीर हमसे दो फिट उंचा है चोड़ा है इसकी परभा मत किजिए कि आपको अपनी टालेंट के फरोचा होना चेही है और फिर सामनके किपना इस रीर कोटा हो बड़ा तगना हो दिखने में बढ़ा शांदार हो तो जीती जाएगा मानने का हम नहीं होता है तो अपने पात जो कशल है उस पर ही हमारा फोकस होना चाहिए और वोही हमें परिणाम देता है आपने देखा होगा जिए बहुत सारे लोग बहुत कुछ आता है उनको लेकर एक्जामिनेशन के समय गड़बड हो जाती है उनको लगता है याद नहीं आता है फिर सोचता है कुछ कोरिलेट करता है और उसका मूल कारण उसका एक्जाम पर ध्यान कम होता है उसका मूल कारण होता है कि अगर मैं अच्छा नहीं करूँगा तो घर वाले क्या कहेंगे अगर मैं मार्स कमला है तो क्या उसी प्रेशन में आता है आप चिंता छोड़ दीजे दोस्तों आप खेली अच्छा बस अरे मेडल आते भी है नहीं भी आते क्या है कि यह प्रेशर कभी मत रखी है हां अपना हंडेट परसंट बेस देना है यह मिजाज अपना होना चाहिए और उसमें कोई कमी नहीं होनी चाहिए दूसरा आप लोग जानते होंगे आपको साइद यह आपके कोची हैं वो सब यह आपकी जो साइकोलोजिकर जो ट्रीट करते हैं वो भी आपको समझाते होंगे खेल जगत में प्रेक्टिस का जितना महत्वा है कंसिस्टन्सी का जितना महत्वा है उतना ही महत्वा निंद का है और कभी कभी तो कल सुबे मैच होने वाला अज रात को निंदी नहीं आ रही है और शायद कोई और चीज हमें जितना नुक्षान नहीं करती है उससे ज्यादा निंद का अभाव नुक्षान करती है और आपको आफसे रहोगा कि कैसा प्रधानमत्री जो हमको सोने के लिए कह रहा है लेकिन मैं आप चाहर से कहूंगा अच्छी निंद बहुत जरूरी है खेल जगत के लिए किसी भी जीमन के हर चीज के लिए और आजकल तो मेडिकल साइंस भी निंद पर बहुत बल दे रहा है कि आपकी निंद कितने समय की हैं कितनी साउंड स्लीफ है इसका बड़ा महत्म माना जाता है और नया मेडिकल साइंस में इन चीजों को बड़ा स्विकार किया जा रहा है और इसलिए कितना ही एक्साइटमेंट क्यों नहों थी आप नीन पक्ति करके वैसा आप लोग महनत इतनी करते हैं कि आपको निन आना भुत स्वाभाविक होता है तो यह अप गहरी में चले जाएक इतनी महनत करते हैं शरीर से लेकिन शरीर की महनत वाली निन एक वांस है और सभी चिन्ताओं से मुक्त सोना या लगची है और इसलिए मैं आपसे आगरह करूंगा कि आप नि बच जाए वहां थोड़ा कमफर्ट फील करें और उसके बाद आप खेल के बैदान में उतरे तो आपको सुविधा रहे इसलिए एक ववस्ता सरकार करती है खिलाडियों की सुविधा के लिए इस बार भी कुछ नहीं नहीं चीज़े करने का प्रयास किया है लेकिन फिर भी मैं कहिज नहीं सकता हूँ कि हरे को सब कुछ वहां सुविधा जनग हो गाई के नहीं होगा लेकिन कोशिस की है इन दिनों हम वहां के जो भारतिय समुदा है उनको भी जर एक्टिवेट करते हैं उनको मोबिलाइज करते हैं आप भी हमारे खेलाडियों के साथ जारा जुडिया कुछ discipline रहती है इसलिए उतने तो निकट नहीं रहते सकते हैं लेकिन फिर भी वो खायाल रखते हैं चिंता करते हैं जिसका खेल पूरा हो जाता है उसकी तो भारपूर चिंता करते हैं लेकिन हम कोशिश करते हैं कि एक प् कामफर्ट रहें असुविदाना हो और आप लोग अच्छा परणाम लेकर क्या हैं मेरी तरफ से आप लोगों को बहुत बहुत शुब कामना है और मैं आप लोगों को फिर से एक बार इंतजार करूंगा जब आप 11 अगस्त को तो सारा खेल पूरा होगा आप मैंसे लोग ज परस्तित रहें हैं तक देश देखेका कि करें समारे कि आलेंपिक खेल लिए जो गए थे क्योंकि खेलने जाना यह वह बहुत बड़ी बात होती है जी के और क्या करके आते हैं वो तो उसमें चार चान लगा देता लेकिन देश के अंदर इतना सारा बात खेल जिगत के तो आपको कैसा कॉनसा खेल रहा किया बता जी जी रहा है तो खेलो इंडिया ने मुझे काफी हेल्प किया क्यूंकि दिली में ट्रेनिंग करके और उस कीम में आके जो भी मेरा रिजल्ट आया तो खेलो इंडिया का रहनी आया चलिए अच्छे शुरुवात है हां जी आपका में इंडिया को रिप्रेसंट करूँगी तो जार अठाव में जो फर्स्ट एडिशन था खेलो इंडिया स्कॉल गेंज का उसमें मैंने नाश्रल रिकॉर्ड के साथ गोल्ड मेंडल जीता था और वहीं से उसके बाद मैं टॉप्स के कोल गुप में आ गई थी और तब से ब जो आज मैं अपनी टीम में देखती हूं मेरे साथ भी खेलते हैं और मेरे से जुनियर भी है जो खेलो इंडिया से आये हैं और उसकी एक बड़ी स्टेप होती है अप्स जो मुझे दो अजार रह से ही उसका सपोर्ट मिला है और मैं बहुत ही शुक्र गुजार हूं कि इनक इंडिया ने और टॉप्स ने तो जी सर जो आज मैं हूं मैं उसके काफी हद तक उसका सहारा रहा है जी शुक्रेया साथ चलिए बहुत सुक्राम ना है अपको और को हैं जो कुछ कहना चाहते हैं अपने हिसाब तो कुछ बात होताना चाहते हैं कि हाँ नमजगा सर मैं हर्मन प्रीज सिंग हूं हो कि टीम से तो सर लास्ट टाइम जो हमने अलम्पिक में ब्रॉंज मेडल जीता था 41 जीर्स के बाद तो बहुत हमारे लिए प्राउड मोमेट थी हैं क्योंकि होकी की जो हिस्ट्री है वो बहुत बड़ी रही है इस बार कोशिश बहुत अच्छी चल रही है लिए अपने बैंगलर साही में रहते हैं तो अपने स्लीप के बारे में बोला और वहां पर जो हमरा रिकवरी का है पूट से लेकर सारा कुछ सर बहुत अच्छा मिल रहा है हमें और इस बार भी हम पूरी अपनी मेनत कर रहे हैं टीम हमरी जो है बहुत स्ट्रॉंग है है। तो उमीद करते हैं हैं। इस बार और पैतर करें और देश के लीए यह हम कैसे हार सकते हैं बाकियों में तो कहते हैं हाँ भी चलो हमारे लोगों कोशिश की प्रयास किया है निकाल रहे हैं होकी के विसे पर कॉप्रमेंट नहीं करते हैं और इसलिए मेहनत भी ज्यादा करने बढ़ती है जैकि मेरी सुप्रावना है मुझे आप पक्का करके अवसर होता है आपने अपनी तपस्या से इस्थान तक पहुंचे हैं अब आपके लिए अवसर हैं देश को कुछ देने का और देश को देने के लिए खुद का बेस्ट खेल के मैदान में देना पड़ता है जो खेल के मैदान में खुद का बेस्ट देता है वो देश के इस बार पुराने सारे रेकॉर्ड तोड़कर के आएंगे इस बार भारत की कोशिश है कि हम 2036 में ओल्लेम्पिक को कि मैजवानी हमारे देश में करें उससे भी एक बड़ा माहौल बनता है हमारे प्रयास कर रहे हैं और हो सकता है शायद अभी तैयारिया इंफ्रास्रेक्टर क के लिए जो चाहिए उस पर काम काफी चल रहा है जो भी एक्ष्पर्ट लोग है उस पर काम कर रहे हैं आप लोग भी अगर खेल के बाद खेल के पहले तो मैं नहीं कहूंगा वहां व्यवस्थाएं किया इस पर फ्रांस में अलग-अलग शहरों में आलेम्पिक हो रहा है और एक तो पूरा बहुत दूर एक आईलेंड पर हो रहा है तो एक अलग प्रकार का ही माहोल रहे गा तेकि फिर भी वहां की व्यवस्थाओं में अगर आपकी रूची हो उसको को अबज़र करें उसको नोट करें क्योंकि खिलाडियों से इंपुट मिलता है तो जब हम 2036 की तैयारी करेंगे वह इंपुट बहुत काम आएगा कि वह यह था वहां वह था वहां इस चीज की कमी थी तो ऐसी चीजे भी अगर आप कर अबज़र करके आएंगे तो 2036 के लिए हमें जो करना है उसमें हमें बहुत सुविधा मिलेगी तो मेरी तरब से आप सब को बहुत-बहुत सुपकाम ना है धन्यवार